Hello guys, welcome to Unacademy. मैं हूं Aniket Aggarwal एंड आज हम बात करने वाले हैं एक और मोटिवेशनल और इंटरेस्टिंग टॉपिक पे, जो है District Judge और District Magistrate में से कौन ज़्यादा पावरफुल होता है। So we will be comparing the office of District Judge with District Magistrate. So ये देखिए, ये हमारे आगे District Magistrate साहब और ये आगे हमारे District Judge साहब। तो District Magistrate आपको पता है आईएएस ऑफिसर होते हैं और इसको हमने पहली वीडियोस में भी डिस्कस किया था। तो जो आईएएस ऑफिसर 7600 ग्रेड पे से 8700 के ग्रेड पे तक होते हैं तो उन लोगों को डीएम ज़्यादातर बनाया जाता है। बाकी स्टेट गवर्नमेंट की मर्जी है, वो चाहे तो किसी सीनियर को या जूनियर को भी बना सकती है। District Magistrate किंग होते हैं अपनी डिस्ट्रिक्ट के और एडमिनिस्ट्रेटिवली सारा कुछ वही करते हैं और ये गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं। तो एक किस्म से अगर किसी को सरकार से बात करनी है तो वो डीएम से बात कर ले, तो एक किस्म से वो सरकार से ही बात कर रहा है। तो he is the connecting link between the government and the people, क्योंकि पीपल सीएम को या मिनिस्टर्स को तो एक्सेस कर नहीं सकते, पीपल किसको एक्सेस कर सकते हैं? डीएम को, और डीएम का एक्सेस होता है आगे मिनिस्टर्स और सीएम तक। तो इसीलिए he is called the connecting link. इसीलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट पद होता है और अब से नहीं होता, अंग्रेजों के टाइम से ही होता है। तो अगर मैं डीएम की बात करूं तो इनके नीचे तो नहीं कहेंगे, इनके इक्विवेलेंट एडिशनल District Magistrates होते हैं, एक या दो हो सकते हैं और हो सकता है किसी स्टेट में बिल्कुल भी ना हो। उसके बाद इनसे जूनियर्स में एसडीएम्स होते हैं, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट। ये या तो जूनियर आईएएस ऑफिसर्स होते हैं जो अभी अभी स्टार्ट ही हुए होते हैं जिनका करियर, या फिर आपके पीसीएस ऑफिसर्स होते हैं जो आपके प्रोविंशियल सर्विसेज से सिलेक्ट होते हैं, यानी कि आपकी स्टेट सर्विसेज से सिलेक्ट होते हैं, स्टेट सिविल सर्विस से, तो वो हो जाते हैं आपके एसडीएम्स। उसके बाद आपके एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स आ जाते हैं। Executive magistrates government of state की मर्जी होती है कि वो किसको नियुक्त करती है, पर ज्यादातर गवर्नमेंट्स तहसीलदार और नायब तहसीलदार को एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट नियुक्त करा करती है। अब ऑन द अदर हैंड देख लेते हैं हम District Judge के ऑफिस को। तो District Judge जो होते हैं अपने डिस्ट्रिक्ट के सबसे बड़े जुडिशियल ऑफिसर होते हैं। तो आप कह सकते हो कि जुडिशरी साइड में ये अपने डिस्ट्रिक्ट के किंग होते हैं, लेकिन सिर्फ जुडिशरी साइड में। डीएम पूरे के पूरे डिस्ट्रिक्ट के होते हैं, ओवरऑल हेड होते हैं। तो ये जुडिशियल हेड हो जाते हैं। इनको गवर्न कौन करती है? इनको जुडिशरी गवर्न करती है। कहने का मतलब इनको हाई कोर्ट गवर्न करती है। इनकी अपॉइंटमेंट, इनका एसीआर, इनका रिव्यू कैसा चल रहा है, इनकी इंस्पेक्शन, वो सब हाई कोर्ट करती है। और इनके अगेन बराबर की जो पावर्स वाले होते हैं वो होते हैं एडिशनल District Judge. तो District Judge जो सीनियर मोस्ट District Judge हो गए वो हो गए, और बाकी होते हैं एडिशनल District Judge. किसी किसी स्टेट में हो सकता है इनको भी District Judge ही बोलते हो, लेकिन इनके साथ ब्रैकेट में एंट्री लेवल लगा दें या ऐसा कुछ लगा दें। लेकिन सीनियर मोस्ट District Judge जो है वो सिर्फ एक ही होते हैं जो पूरे डिस्ट्रिक्ट के हेड होते हैं। उसके बाद इनसे जूनियर होते हैं असिस्टेंट District Judges. तो असिस्टेंट District Judges मर्जी है स्टेट की, किसी स्टेट में होते हैं किसी में नहीं होते, पर आजकल जो प्रथा चल रही है ज्यादातर स्टेट में असिस्टेंट District Judge का ऑफिस नहीं पाया जाता। उसके बाद उनसे नीचे होते हैं chief judicial magistrate. Chief judicial magistrate, इनकी पावर्स काफी ज्यादा कम हो जाती हैं as compare to ADJs and DJs, और इनकी सजा देने की पावर भी लगभग सिर्फ सात साल तक की होती है।
और जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास होते हैं इनसे जूनियर, उनकी जो सजा देने की कैपेसिटी होती है वो तीन साल तक की होती है, वो थ्री इयर्स तक की पनिशमेंट दे सकते हैं। और जुडिशियल मजिस्ट्रेट सेकंड क्लास होते हैं, वो सिर्फ एक साल तक की सजा ही दे सकते हैं। तो ये होती है हायरार्की हमारी लोअर जुडिशरी के अंदर। और अगेन जो मेट्रो सिटी होगा वहाँ पे ये जो ऑफिस हैं इनके नाम चेंज हो जाएंगे। यहाँ पे चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट की जगह पे आपका मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट आ जाएगा या चीफ मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट आएगा। तो इस तरह से सिटीज़ के हिसाब से, स्टेट के हिसाब से नाम चेंज होते रहते हैं। तो अब आ जाते हैं बात हिस्ट्री की करते हैं। तो अंग्रेजों के टाइम में आपको पता है कि जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव अलग अलग ऑर्गन्स नहीं होते थे, ये दोनों एक ही ऑर्गन होते थे। और इसको बेसिकली हमने प्रॉपरली 1973 में सेपरेशन ऑफ पावर्स हुई, सीआरपीसी को हमने अमेंड किया, उसके बाद इसको सेपरेट हमने बनाया। उससे पहले आप कह सकते हो कि कहीं ना कहीं दोनों चीज़ें आपस में मिली हुई थी और किसी ना किसी लेवल तक मिली हुई थी, जिसके कारण सेपरेशन ऑफ पावर्स नहीं थी। और अंग्रेजों के टाइम में तो बिल्कुल ही नहीं थी। अंग्रेजों के टाइम में आईएएस ऑफिसर ही, एक आईसीएस ऑफिसर का ही पेपर होता था और आईसीएस ऑफिसर ही आपका एग्जीक्यूटिव होता था, वही आपका जुडिशियल होता था। तो जज का काम भी वही करता था और बाकी सारे एडमिनिस्ट्रेटिव काम भी वही करता था, implementation of law and order भी वही करता था। तो आईसीएस ऑफिसर्स की ग्रिप होती थी पूरी एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी के ऊपर और उनको लॉ करनी होती थी, इसलिए उनको लॉ बेसिकली कंपलसरी थी क्योंकि he was the connecting link between the empire and the people of India. तो इसीलिए उनके लिए नॉलेज ऑफ लॉ मैंडेटरी होती थी, जिससे कि उनकी रेपुटेशन बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाती थी और they were dominant in every sphere of activity. तो चाहे जुडिशियल हो, चाहे एग्जीक्यूटिव हो, एडमिनिस्ट्रेटिव काम हो, हर एक काम में वो किंग होते थे। उन्हीं लोगों को यहाँ पे जुडिशरी में लगाया जाता था ऑन डेप्यूटेशन। तो डेप्यूटेशन का मतलब आपको कहीं पे ट्रांसफर कर रहा है, बेसिकली एक किस्म की ट्रांसफर ही होती है डेप्यूटेशन। सर्विस लॉ में हालांकि इसका डीपिंग डीपन मीनिंग चला जाता है, पर हमें उतना डीप नहीं जाना, आप लगा के चलिए कि ट्रांसफर हो जाता है। तो बेसिकली आईसीएस ऑफिसर्स को ही जजेस भी लगाया जाता था। और सेकंड इसमें ऑप्शन होता था आईसीएस ऑफिसर्स के अंदर जजेस लगाने का कि आप बाहर से यानी कि एडवोकेट से, एडवोकेट्स में से चूज करते हो किसी को और उनको आप लगा लेते हो। तो उन वो लोग जो है वो अगेन आईसीएस के ही मेंबर्स कहलाए जाते थे। तो अगर सपोज कीजिए आप एक प्रैक्टिसिंग एडवोकेट हैं और आपको आपका काम सरकार को पसंद आ गया और आपको सरकार ने डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज बना दिया। District Judge को ही हम डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज बोलते हैं। सेशन जज बोलते हैं जब वो क्रिमिनल केसेस करते हैं और District Judge जब वो सिविल केसेस करते हैं। तो सिविल मतलब कोई भी अन्य अपराध जो अपराध से किसी से रिलेटेड नहीं होता। तो सेशन जज जो आपको बना दिया किसी एडवोकेट को, तो उसको भी आईसीएस ही माना जाता था, वो इंडियन सिविल सर्विस का ही पार्ट माना जाता था। और ऐसा कहा जाता था उस टाइम के अफसरों द्वारा कि जो जुडिशरी की नौकरी है वो डल पोस्टिंग है एज कंपेयर टू एग्जीक्यूटिव। तो इसी से हमें पता चलता है कि एक मानसिकता थी कि हमें एग्जीक्यूटिव पोस्ट ही चाहिए, क्योंकि एग्जीक्यूटिव पोस्ट एक मलाईदार पोस्ट मानी जाती थी। अब बात कर लेते हैं हम प्रेजेंट सिचुएशन की और सैलरीज से कंपेयर करेंगे, सैलरीज किसकी ज़्यादा हैं। तो सैलरीज आप देख सकते हो कि District Magistrate की मैंने आपको बताया ग्रेड पे 7600 से ग्रेड पे 8700 वाले लोग जो हैं वो District Magistrate बनते हैं। तो अगर आप 7600 ग्रेड पे में District Magistrate बनते हैं तो आपकी तनख्वाह 78,800 प्लस अलाउंसेज होती है। तो आप कह सकते हो लगभग लगभग एक लाख के करीब आपकी तनख्वाह जो है ग्रॉस बन जाती होगी।
और सिमिलरली 8700 के ग्रेड पे में अगर आप हैं और आपको District Magistrate लगाया जाता है तो आपकी एक लाख तेईस हज़ार एक सौ आपकी बेसिक पे होगी, प्लस अलाउंसेज हो गए, तो लगभग लगभग आपकी 1.5 लाख के आसपास आपकी तनख्वाह होती है। ऑन द अदर हैंड अगर आप District Judge लगते हैं तो पहली तो बात तो है आप District Judge डायरेक्ट नहीं लग सकते, आपको लगना पड़ता है एडीजे। एडीजे लगने के लिए आपको क्या होना चाहिए, या तो आप जुडिशियल ऑफिसर हो ऑलरेडी, यानी कि आप लोअर जुडिशरी में ऑलरेडी काम कर रहे हैं और आपकी प्रमोशन होकर आप एडीजे बनते हो, या फिर सेकंड वे होता है आप एडवोकेट हैं जिसकी सात साल की प्रैक्टिस हो चुकी है और सात साल की प्रैक्टिस के बाद आपने एग्जाम दिया और एग्जाम के बाद आपको एडीजे हाई कोर्ट नियुक्त करती है। इसमें मिनिमम एज जो है 35 होती है, तो 35 से पहले आप कभी एडीजे बन ही नहीं सकते। मिनिमम एज एडीजे बनने के लिए 35 ईयर्स है। तो आप लगाइए कि 35 ईयर्स में अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं, यंगेस्ट आप एडीजे बन जाते हैं, तो आपकी स्टार्टिंग तनख्वाह एक लाख पैंतालीस हज़ार होगी और अभी तक आप District Judge बने नहीं हैं। उसके बाद लगभग 10 से 12 सालों के बाद आपकी प्रमोशन हो जाती है और आप District Judge बन जाते हैं। और District Judge बनने के बाद आप लगा सकते हो कि आपकी तनख्वाह लगभग लगभग 2 लाख के करीब पहुंच जाती है और आपकी जो मैक्सिमम तनख्वाह रहती है वो कैपिंग है दो लाख चौबीस हज़ार पे। तो आप कह सकते हो कि District Judge की तनख्वाह बहुत ज़्यादा है as compare to District Magistrate. तो District Magistrate District Judge की तनख्वाह लगभग 2 लाख रुपए के आसपास होगी, तो District Magistrate 1 लाख या 1.5 लाख के बीच में कहीं होंगे। तो इससे हम कह सकते हैं कि जुडिशरी की तनख्वाहें बहुत ज़्यादा हैं, जुडिशरी की फैसिलिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं, आपको मकान अच्छा मिलता है, लेकिन District Magistrate को मका, बेस्ट मकान मिलता है अपने डिस्ट्रिक्ट का, तो आप कह सकते हो District Judge को भी सिमिलर लेवल का मकान दिया जाता है। एज कंपैरिजन में अगर हम देखें तो मैंने जैसे आपको कहा कि लगभग लगभग आप 45 प्लस ही होते हो जब आप District Judge बनते हो, लेकिन आप District Magistrate अगर आप जल्दी सेलेक्ट हो जाते हो, आईएएस को जल्दी क्रैक कर लेते हो, तो आप मात्र 25 से 30 साल के बीच में ही District Magistrate बन सकते हो। तो आप देख सकते हो कि आप कितनी जल्दी इस पोजीशन पे पहुंच सकते हैं, जबकि आपको District Judge पहुंचने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। पर्क्स की बात करें तो पर्क्स लगभग बराबर ही होती हैं, बल्कि District Judges को कुछ फालतू पर्क्स दिए जाते हैं हाईकोर्ट के द्वारा, जैसे कि आपको जो गार्डनर्स हैं या आपको बिजली पानी के अंदर जो फ्री सुविधाएं हैं उस तरह की सुविधाएं भी दी जाती हैं District Judges को, जिनमें से कुछ सुविधाएं District Magistrates के पास कम होती हैं एज कंपेयर टू District Judges। उसके बाद आते हैं प्रमोशंस। प्रमोशंस की अगर मैं बात करूं तो District Judge की सिर्फ एक ही प्रमोशन होती है, जब भी वो प्रमोट होंगे वो हाईकोर्ट जज बन जाएंगे। इन बिटवीन उनको कहीं डेपुटेशन पे हाईकोर्ट लग सकते हैं, जैसे कि हाईकोर्ट उन्हें रजिस्ट्रार जुडिशियल लगा सकती है, या गवर्नमेंट अगर उन्हें चाहे, उनसे काम लेना चाहे तो गवर्नमेंट रिक्वेस्ट करती है हाईकोर्ट को, जिससे कि जो सीनियर मोस्ट District Judge होते हैं उनको गवर्नमेंट का एक लीगल एडवाइजर या लीगल रिमेम्बरेंसर की तरह बनाया जाता है और वो गवर्नमेंट में काम करते हैं। पर प्रमोशंस की अगर हम बात करें तो सीधा ये हाईकोर्ट जज बनेंगे जब भी बनेंगे, अगर नहीं बनेंगे तो District Judge ही रिटायर हो जाएंगे। लेकिन District Magistrate की अगर हम बात करें तो District Magistrate लगभग पाँच साल के करीब आप रहते हो, उसके बाद आपकी प्रमोशंस होती ही होती हैं, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया था आपकी प्रमोशंस जो है वो टाइम बाउंड प्रमोशंस है।
और again depending on the age आप किसी भी लेवल तक जा सकते हो। अगर आप लेट भी सिलेक्ट होते हैं तब भी आप सेक्रेटरी टू द गवर्नमेंट तो जाओगे ही जाओगे। अगर थोड़ा और आप जल्दी सिलेक्ट हो जाते हो तो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी तक जा सकते हो, और जल्दी सिलेक्ट होते हो तो चीफ सेक्रेटरी बन सकते हो, और अगर बहुत जल्दी सिलेक्ट होते हो तो आप कैबिनेट सेक्रेटरी भी बन सकते हो। तो जितना आप मेहनत करते हो, जितने जल्दी आप सिलेक्ट होते हो, उतने ही आपके चांसेस आईएएस के अंदर एक्सपैंड करते जाते हैं। पॉलिटिकल इम्यूनिटी की बात करें तो अगेन District Judge जो है वो जीत जाते हैं, क्योंकि पॉलिटिकल इम्यूनिटी होती है District Judge को पूरी तरह से, कोई सरकार आए कोई सरकार ना जाए, कुछ भी चाहे कुछ भी आप कुछ नहीं बिगाड़ सकते District Judges का। लेकिन डीएम के ऊपर जो है पॉलिटिकल प्रेशर काफी ज्यादा रहता है, जो कि आप आए दिन न्यूज़ पेपर्स वगैरह में देखते रहते हो। रिस्पेक्ट की बात करें तो अगेन जजेस को बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट दी जाती है और जजेस को भगवान का ही दूसरा रूप जो है लोग मानते हैं, क्योंकि वो इंसाफ कर रहे हैं, उस कुर्सी पे बैठे हैं। On the other hand district magistrate को भी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट दी जाती है, लेकिन अगर हम District Magistrate की बात करें तो यहाँ पे फियर ज़्यादा होता है लोगों के अंदर एज कंपेयर टू थोड़ा सा रिस्पेक्ट, लेकिन District Judges के प्रति रिस्पेक्ट ज़्यादा मानी जाती है। अगेन ये परसेप्शन है, जहाँ आप रहते हो वहाँ पे किस तरह के लोग हैं, वो किस तरह से देखते हैं लोगों को, उस पर भी चीज़ें डिपेंड करती हैं। तो पावर की अगर हम बात करें तो पावर को हम कंपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि District Judges के पास जो है वो जुडिशियल पावर ज़्यादा है और District Magistrate के पास ओवरऑल एडमिनिस्ट्रेटिव पावर है। और अगर हम practical day to day life की बात करें तो आपको एडमिनिस्ट्रेटिव पावर ही काम आती है। तो अब हम कैसे कंपेयर करें फिर इनको, तो हम नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं जो कि है ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस। तो ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस क्या होता है या वारंट ऑफ प्रेसिडेंस क्या होता है? ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस या वारंट ऑफ प्रेसिडेंस होता है जिसमें रैंक्स हम लगाते हैं, जिसके अंदर फर्स्ट रैंक आता है हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का। तो इसी तरीके से हर एक स्टेट अपने अपने रैंक्स को बनाता है। तो अब हम स्टेट वाइज रैंक देखें तो अगेन ये जो एक जेनेरिक सी लिस्ट है, तो आपके स्टेट के अंदर डिफरेंट हो सकती है, किसी और के स्टेट के अंदर सेम हो सकती है। तो इसके अंदर अगर आप देखते हो तो District Magistrate को ऊपर रखा जाता है डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज से। सिमिलरली यहाँ आप देख सकते हो सब कलेक्टर्स मतलब एस डी एम्स हो गए, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट्स को ऊपर रखा जाता है सब डिविजनल जुडिशियल मजिस्ट्रेट से, मतलब सी जे एम और जे एम आई सी, इनसे ऊपर रखा जाता है एस डी एम्स को। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि डी जे से ऊपर रखा जाता है डी एम को या डी सी को। वैसे तो ये बराबर ही है क्योंकि दो ये तीनों ही चारों ही ऑप्शंस जो हैं ये लेवल 17 में कवर हो रहे हैं, लेकिन फिर भी अगर कंपेयर करें तो ऊपर किसको रखा जा रहा है उससे हम देखते हैं कि किसकी इंपॉर्टेंस सरकार ज़्यादा मानती है। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो गवर्नमेंट जो है वो एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट को ज़्यादा महत्व देती है as compare to judicial postings. तो अगर हम क्रक्स ऑफ द मैटर की बात करें तो एग्जैक्टली कोई कंपैरिजन नहीं हो सकता, क्योंकि जो जुडिशरी है वो सेपरेट ऑर्गन है। तो सेपरेशन ऑफ पावर्स के कारण हम एग्जैक्ट कंपैरिजन नहीं कर सकते जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव के बीच में। लेकिन फिर भी मैंने आपको एक ब्रॉड कंपैरिजन बता दिया, तो इसके ऊपर आपके ऊपर चूज करना है कि आप कौन सी सर्विस में जाना चाहते हो, आपको जुडिशियल सर्विस अच्छी लगती है या फिर आपको ब्यूरोक्रेसी ज़्यादा अच्छी लगती है, आपको आईएएस सर्विस ज़्यादा अच्छी लगती है। So this was the end of the video. हमारे नए courses शुरू हुए हैं Unacademy के, आप चाहें तो उन्हें अवेल कर सकते हैं। और अभी आप अगर 24 महीने का प्लान लेते हो, अगर आप आईएएस बनना चाहते हो, डीएम बनना चाहते हो, तो आपको 75% तक ऑफ मिल जाएगा और आपको 10% एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा अगर आप मेरा कोड यूज़ करते हैं जो कि है ANI7, तो आपको 43,200 रुपीज़ में पूरा का पूरा आईएएस का कोर्स मिल जाएगा।
इस लेक्चर की और बाकी सभी लेक्चर्स की आपको PDF Telegram ग्रुप पे मिल जाती है, जो है स्टडी टाइम वाईटी। आप इसे ज्वाइन कर सकते हो और आप मुझसे पर्सनली कनेक्ट हो सकते हैं अनिकेत एक्सटी पे।